Hello everyone, welcome again to Ramanujan school of studies zero to infinity. आज हम लोग करने वाले हैं सी सेट पेपर कर रहे हैं सेट ए, और इसमें हम लोग mathematics का सेक्शन कर रहे हैं। तो आज हम लोग करने वाले हैं question number fifty four, fifty five, fifty six। तीनों क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन को, कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे पहले, उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। देखते हैं क्वेश्चन क्या क्या है। क्वेश्चन देखने में बहुत ही शानदार है, ये बहुत ज़्यादा टफ है, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन करने के लिए बैठेंगे ना तो बहुत ज़्यादा टफ है, बहुत टाइम लगेगा। थोड़ा सा मैं एग्जाम्पल से से समझाता हूँ क्वेश्चन को। पहले क्वेश्चन कह रहा है A B C represent distinct non zero digit, distinct non zero digit. तो ये मान लेते ए है, ये मान लेते हैं बी है, ये सी है, ए बी सी, ठीक है। तो ए का मान क्या क्या हो सकता है, वन से लेके नाइन तक। ए का मान वन से लेके नाइन तक, बी का मान भी वन से लेके नाइन तक, और सी का मान भी वन से लेके नाइन तक, जीरो नहीं ले सकते, ठीक है। तो ए बी सी जो डिजिट है इसका जो डिस्टिंक्ट डिजिट है, तो डिजिट हमारा एक से नौ तक है, अगर जीरो को नहीं लेंगे तो। ओके, अब क्वेश्चन कह रहा है, सपोज मान लेते हैं x is the sum of all possible three digit number. तो पहले तो एक चीज देखिए कि अगर ए को हमें फिल करना पड़े हंड्रेड प्लेस पे, तो कितने तरीके से फिल किया सकता है, वन से, टू से, थ्री से, मतलब टोटल नौ तरीके हैं, ठीक है। और यहाँ पे कह रहा है कि विदाउट रिपीटेशन, तो अगर हंड्रेड प्लेस पे अगर कोई डिजिट फिल हो गया तो हमारे पास बचेगा कितना, हमारे पास बचेगा एट। सो बी जो है आठ तरीके से फिल किया जा सकता है और सी सात तरीके से फिल किया जा सकता है। तो टोटल नंबर जो होंगे, तीन डिजिट के जो नंबर बनेंगे, वो टोटल नंबर की बात मैं अभी कर रहा हूँ, nine multiply by eight multiply by seven जो भी निकलेगा, ठीक है, ये बनेंगे। तो बहुत nine multiply by eight seventy two multiply by seven, तो आप इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो सात दो चौदह, चार हाथ में एक और सात सत्ते उनचास और एक पचास। टोटल नंबर जो अलग अलग नंबर बनेंगे वो पाँच सौ चार डिजिट बनेंगे विदाउट रिपीटेशन। पहली बात तो ये हो गई, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ऐसे ऐसे जो नंबर बने उसको अगर हम सम करते हैं तो नंबर आएगा हमारे पास, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल हमने ले लिया नाइन एट सेवन, ये तीन डिजिट लिया। अब इससे नाइन सेवन एट भी बन सकता है, एट सेवन नाइन भी बन सकता है, एट नाइन सेवन भी बन सकता है। तो इसको जोड़ेंगे तो इसी तरह कह रहे हैं पाँच सौ चार नंबर, जो अलग अलग पाँच सौ चार नंबर बने उसको जोड़ना है, ठीक है।
अब जो नंबर बनेगा उसके लिए यहाँ पे दो स्टेटमेंट क्या है, ठीक है, the four digit least value of x, मतलब x अगर होगा नंबर, अगर हम तीन डिजिट ले लें a plus b plus c, तो तीनों नंबर को अगर हम जोड़ेंगे, ठीक है, अगर नंबर तीन अलग अलग बनेगा तो लीस्ट कब होगा। जैसे ही लीस्ट हमारे जहन में आता है, ध्यान से समझेंगे यहाँ पे लीस्ट, लीस्ट मतलब सबसे छोटा। अब देखिए तीन डिजिट का नंबर हमें सबसे छोटा बनाना है, तो हमें सबसे छोटा डिजिट को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो ए बी सी अगर डिजिट है तो अगर ए को एक लेंगे तो बी को जस्ट रिपीट नहीं कर सकते हैं, तो जस्ट इससे बड़ा और सी को जस्ट इससे बड़ा, ठीक है, समझिए बात को। तो ये इससे जो डिजिट वन टू थ्री अगर लेते हैं तो सबसे लीस्ट नंबर हमारा बनेगा, ठीक है। तो एक तो एक सौ तेईस हो गया, ठीक है। अगर ए के जगह वन, बी के जगह थ्री और सी के जगह टू लें तो एक सौ बत्तीस हो गया, ठीक है। अब ए अगर वन है तो दो तीन तीन दो का कॉम्बिनेशन बन गया। अगर ए टू होता तो वन थ्री, ध्यान से देखेंगे, अगर ए टू होता तो थ्री वन, अगर ए थ्री होता तो टू वन और एक और बन जाता थ्री वन टू। तो इस तरह से छह नंबर बनते हैं, ओके। चूंकि हमने क्या निकालना है, लीस्ट वैल्यू, तो हमें लीस्ट डिजिट नंबर निकालना होगा। सो, अगर नंबर जो हमारा बना one two three one three two two one three two three one, ये जो नंबर बना, इससे अगर हम ऐड करेंगे three two one three one two, तो ये जो सम आएगा, क्या वो सम तेरह सौ बत्तीस है? ऑप्शन ये पूछा है। तो हाँ, इसको अगर हम लोग ऐड करेंगे ना तो ये तेरह सौ बत्तीस आएगा। तो ऑप्शन हमारा ए सही है, ठीक है। देखिए लॉजिकली वे से सोचना है क्वेश्चन को करने के लिए, ऐसा नहीं कि चल देंगे। क्वेश्चन अगर आया है तो वो एक मिनट में सॉल्व होगा, दो मिनट में, दो मिनट के अंदर अंदर सॉल्व होगा, ठीक है। अब दूसरा कह रहा है three digit greatest value of x। अब देखिए three digit greatest value of x ये पॉसिबल ही नहीं होगा, क्योंकि जब हम लिस्ट वैल्यू की बात करते हैं तो वो तेरह सौ बत्तीस आ रहा है, तो तीन डिजिट का नंबर अगर हम सम करेंगे तो आएगा ही नहीं, ठीक है। वो कब आएगा, जब जीरो को भी हमको लेना पड़ेगा, लेकिन जीरो हम नहीं ले सकते। सो यहाँ पे ऑप्शन ओनली ए करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको ये चीज़ समझ में आया होगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से देखेंगे। There is a numerical numeric lock, मतलब जो which has a three digit pin, मतलब लॉक है जैसे सूटकेस में होता है तो उसके तीन पिन होंगे, एक दो तीन, तीन पिन है। Pin contain digit one to seven. अच्छा, पहले वाले में हमारा हर एक डिजिट था, लेकिन अब जो नंबर होगा ये one two three four five six seven, ये सब डिजिट हो सकता है।
There is no repetition, मतलब अगर एक डिजिट आ गया तो वो दोबारा नहीं आएगा पिन में, ठीक है। जैसे वन वन टू नहीं हो सकता, वन टू टू नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि टू दो बार रिपीट हो गया, वन दो बार रिपीट हो गया। अब यहाँ पे कह रहा है the digit in the pin from left to right are in decreasing order. Left portion क्या हो जाएगा, ये लेफ्ट होगा और ये राइट होगा। अब ये कह रहा है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में, मतलब लेफ्ट में ज्यादा बड़ा बड़ा नंबर आ जाएगा, मिडिल में उससे छोटा और राइट में सबसे छोटा। Any two digit in the pin differ by at least two. अब जो डिजिट हमने यूज करना है वो डिजिट का डिफरेंस कम से कम दो, ये नहीं कह रहा है कि दो होना चाहिए, कम से कम दो हो, तीन भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन कम से कम दो होना चाहिए। How many maximum attempt, अब कह रहा है कि इस सूटकेस को खोलने के लिए कितना मैक्सिमम अटेम्प्ट हमें करना होगा according to condition of the question, ठीक है। Does one need to find out the pin with certainty, कितना मैक्सिमम अटेम्प्ट लेना होगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। वन टू थ्री, अगर सबसे लेफ्ट में सेवन लेते हैं, ठीक है, हमने ले, ले लिया सेवन, तो सेंटर पे पांच हो सकता है, हमने पांच ले लिया, सेंटर पे क्या ले लिया, पांच। अगर पांच लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे दो का डिफरेंस आ गया, तो यहाँ पे भी दो का डिफरेंस लेना होगा, तो पांच अगर लेते हैं तो और कौन सा नंबर आ जाएगा, पांच माइनस दो तो थ्री हो सकता है, और टू हो सकता है, और वन हो सकता है। मतलब ये तीन तरीका हुआ सेवन फाइव, ठीक है, राइट, समझ में आ रहा है, ओके ना। अगर हम यहाँ पे सेवन लेते हैं अगेन, ठीक है, और पांच लिया तो यहाँ पे कितना है, दो का डिफरेंस है। अगर हम लोग चार लेते हैं यहाँ पे, समझिए बात को, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, कौन कौन सा कॉम्बिनेशन आ सकता है, दो आ सकता है, एक आ सकता है, ठीक है, क्योंकि तीन का डिफरेंस और यहाँ पे दो का और तीन का, तो अगेन यहाँ पे दो आ गया, दो कॉम्बिनेशन दो बन गया अटेम्प्ट। अगर यहाँ पे हम सेवन लेते हैं और यहाँ पे तीन ले लेते हैं, ठीक है, तो चार का डिफरेंस आ गया, तो यहाँ हमें क्या लेना होगा, एक लेना होगा, ठीक है। कितने अटेम्प्ट हो गए, छः, अब तो पॉसिबल नहीं है। सो अकॉर्डिंग टू सेवन, अगर सेवन यहाँ लेते तो यहाँ कितना आ गया, पाँच भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, तीन आ सकता है, उसी के हिसाब से हमारा दो तीन एक आया। चलिए हमने छः अटेम्प्ट ले लिया इसका। आगे चलते हैं, एक तो सात के साथ हो गया। चलिए अगर हम यहाँ पे छः लेते हैं, ठीक है, छः लेंगे तो यहाँ पे हमें कितना लेना होगा, चार। चार अगर लिया तो यहाँ पे कितना लेना होगा, दो या एक, कितना हुआ हमारा दो। छः लिया अगेन, फिर यहाँ पे कितना लेना होगा, तीन, ठीक है, अब तो यहाँ पे कितना लेना होगा, एक। सो यहाँ पे एक अटेम्प्ट और, मतलब दो अटेम्प्ट तीन अटेम्प्ट और हो गया यहाँ पे। चलिए छः के साथ अगर हम पाँच लेते हैं तो यहाँ पे हमें कितना लेना होगा, थ्री, और यहाँ पे कितना लेना होगा, वन, तो ये वाला एक और अटेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है, राइट। और अगर यहाँ पे हम चार लेते हैं चार लेते हैं तो यहाँ पे हमें कितना लेना होगा, दो लेना होगा, और दो के बाद क्या लेना होगा, मिनिमम डिफरेंस, कम से कम डिफरेंस क्या होना चाहिए, जीरो, तो जीरो तो है नहीं, वन से सेवन, मतलब यही पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकता है। मतलब कितने अटेम्प्ट लेना होगा, छः अटेम्प्ट यहाँ पे, तीन अटेम्प्ट यहाँ पे, छः और तीन नौ, नौ एक दस, ऑप्शन सी सही है। इसी तरह क्वेश्चन आता है, बहुत ही शानदार तरीके से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन देख के घबराना नहीं। यूपीएससी हमेशा जो है ना क्वेश्चन को नए फॉर्म में, नए रूप में हमेशा देता है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट आपके लॉजिकल रीजनिंग जो एबिलिटी है उसी के हिसाब से होगा, ऐसा नहीं कि एकदम रॉकेट साइंस वाला क्वेश्चन आ जाएगा। तो आपको ध्यान से क्वेश्चन करना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत शानदार क्वेश्चन है, अगेन परमुटेशन कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है और इसमें एक प्रॉपर्टीज है, उस प्रॉपर्टीज को यहाँ पे यूज करना होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल की बात करें, अगर ध्यान से देखें क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। There are eight equidistance point, ठीक है, आठ equidistance point on a circle. तो एक सर्किल को पहले ड्रॉ कर लेते हैं, क्योंकि सर्किल ड्रॉ अगर कर लेंगे तो सही होगा हमारे लिए। हमने ये सर्किल को ड्रॉ कर लिया, हो गया। इसमें आठ इक्विडिस्टेंस पॉइंट बनाना है, चलिए बनाते हैं जी। आ, ये हो गया वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन और ये एट। आठ पॉइंट हमने बना लिया। अब क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है how many right angle triangle, कितने राइट एंगल ट्रायंगल बनेंगे, can be drawn using these point as vertices. ये जो पॉइंट है ना, जो मार्किंग की है, ये वर्टिसेस लेना है ट्रायंगल का, ठीक है। Vertices taking diameter as one side of the triangle, कितने बनेंगे तो आपको पता होना चाहिए और पता होगा भी आपको कि angle made by diameter, diameter end point on circumference, circumference is right angle triangle, right angle triangle. या फिर हमको हम इस तरह से कह सकते हैं कि जो अर्धवृत्त होता है, सेमी सर्कल होता है, वो सर्कमफ्रेंस में नब्बे डिग्री का एंगल बनाता है, ठीक है। तो अगर हम कोई भी दो पॉइंट ले लेते हैं, सपोज हमने पॉइंट लिया ये ए और बी, ये दो पॉइंट लिया, ठीक है, इस दोनों पॉइंट को हमने मिक्स कर, फिक्स कर दिया, ध्यान से समझेंगे। सो, अगर हम इसे फिक्स कर दिया, हमने फिक्स कर दिया, तो करस्पॉन्डिंग टू ए बी कितने पॉइंट है, एक पॉइंट ये वाला है, ध्यान से देखेंगे, एक पॉइंट ये वाला, एक पॉइंट ये वाला, एक पॉइंट ये वाला, सेमी सर्कल में ऊपर में तीन और फिर अगेन नीचे में तीन, एक दो तीन। तो अगर ए बी डायामीटर है तो कितने राइट एंगल ट्रायंगल बनेंगे? छः, ठीक है, एक ऐसे, दो ऐसे, मैं ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ, तो टोटल बनेंगे छः जब ए बी डायमीटर है। चलिए अब डायमीटर हम लोगों ने ए बी के जगह हमने क्या ले लिया, ये वाला लाइन ले लिया, ठीक है। अब इसके करस्पॉन्डिंग में एक दो तीन चार पाँच छः, इसके करस्पॉन्डिंग में भी छः। अब देखिए ऐसे कितने डायमीटर बन सकते हैं, तो ये ब्लू वाला हो गया, एक रेड वाला हो गया, चलिए एक ब्लैक वाला डायमीटर ले लेते हैं तीन, और एक हम लोग ग्रीन वाला डायमीटर लेते हैं चार। ऐसे चार डायमीटर बन रहे हैं और हर एक डायमीटर के करस्पॉन्डिंग छह राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। सो चार डायमीटर, हर एक डायमीटर के करस्पॉन्डिंग छह right angle triangle semi circle वाला। So total number of semi circle, total number of triangle right angle triangle forming twenty four. Option देखते हैं, ऑप्शन फिफ्टी सिक्स का ऑप्शन ए करेक्ट, ठीक है। सिंपल सा प्रॉपर्टीज था, थोड़ा सा लॉजिकल रीजनिंग यहाँ पे हम लोगों ने यूज किया और यूपीएससी पूछता है इस तरह का क्वेश्चन। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करने वाले हम लोग, तीन क्वेश्चन किया, तीन क्वेश्चन को बहुत ही शानदार तरीके से हम लोगों ने किया। चलिए नेक्स्ट क्लास में हम लोग फिर से जो आगे का क्वेश्चन होगा सीसेट पेपर टू का, उसको देखेंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, कंटेंट को शेयर करें, जितना अधिक से अधिक हो प्रैक्टिस करें। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Have a nice day. जय हिंद।